सेवनटीन क्वेश्चन पर थे हम। अब इस क्वेश्चंस को आप बनाएंगे और चीजें हम लास्ट में अपोलिनियस भी सीखेंगे, बहुत कुछ सीखेंगे। चलिए जवाब दीजिए आप इस क्वेश्चन का। हाँ चलिए, ओ एक वृत्त का केंद्र है सर, जिसके पी ए एक्स और पी वी वाई बिंदु ए और बी पर बिंदु पी पर स्पर्श रेखाएं हैं। क्यू वृत्त पर एक बिंदु है जिसके क्यू ए एक्स 49 है, क्यू वी वाई 62 है, ए क्यू बी का मान बताइए। आपको ये क्वेश्चन टफ लगते हैं, मैं मानता हूं और मैं ये जानता भी हूं। देखो क्योंकि यार मैंने बहुत सारे बच्चों को पढ़ाया है, इस संदर्भ में मैं ये कह सकता हूं कि सर ये इजीली समझ में नहीं आते, इसलिए मैंने ये Geometry का थर्ड पार्ट लिया कि मैं आराम से आपको समझाऊंगा, कोई जल्दबाजी नहीं है। आई बात समझ में आप लोगों को क्लियर है ना? चलिए तो अभी देखो सबके आंसर आ रहे हैं जिन्होंने बनाया है, अच्छी बात है भाई, अच्छा लग रहा है, देखो आप देख रहे हैं, बना रहे हो आप। हाँ। तो ज्यादातर स्टूडेंट्स हैं जिनका आंसर निकल कर आया है क्या, 59 69 59 69। देखते हैं, चलो क्वेश्चन देखिए, है ना, सेवनटीन क्वेश्चन है। तो आपने क्या करना है, एक वृत्त बनाना है। ओ एक वृत्त का केंद्र है जिसके लिए पी ए एक्स और पी वी वाई बिंदु ए और बी एक बिंदु पी से स्पर्श रेखाएं हैं, यानी कि दो स्पर्श रेखाएं डाली गई हैं। कहां से डाली गई हैं ये भी मेंशन किया गया है, ये कहां से डाली गई हैं, ये बिंदु पी से डाली गई हैं, एक ये डाली गई है भाई साहब और एक स्पर्श रेखा आपकी ये डाली गई है भाई साहब। यहां पर आपसे क्या बोला जा रहा है दोस्तों कि भाई देखो ये आपका क्या है, ए है, और ये आपका क्या है, बी है, किसी को कोई आपत्ति नहीं है, और ये आपका क्या है, केंद्र पी है, मतलब जहां ऐसे जा रहा है, ठीक है। अब ये पी ए एक्स है और पी वी वाई है, ये पूरी पूरी रेखाएं हैं दोनों, ठीक है, पी पर, पी से स्पर्श रेखाएं जाती हैं। अब क्यू वृत्त पर एक बिंदु है जो क्यू ए एक्स 49 बना रहा है। अब क्यू वृत्त पर एक बिंदु है, ये आप कर सकते हो इजीली, है ना। आ, क्यू वृत्त पर है तो क्यू ए एक्स, मैंने ये एंगल बता दिया और आपको ये एंगल जानकर अच्छा लगेगा। देखो ये एंगल आपका कितना है, 49 है। ओके, किसी को कोई दिक्कत? Q A X, Q V Y, Q V Y की बात, बात कर रहा हूं, तो क्यू वी वाई ये एंगल कितना है, 62 है। किसी को कोई प्रॉब्लम? बोले नहीं है। तो ए क्यू बी बताइए, ये वाला, ये वाला एंगल क्या होगा बताओ भाई। आंसर बहुत सारे बच्चों का आया, मैंने देखा भी है, अच्छा लग रहा है। देखो 69 जिनका भी है वो सही आंसर है। कृपया करके सब लोग यात्रीगण ध्यान दें। मैं कह सकता हूं कि यार अगर मैं इसको इस तरह से देखता हूं, ऐसे मिला देता हूं, कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं है। इस तरह से हमने इसको मिला दिया, ठीक है। अब हमारे पास देखो ये दे रखा है sir A A Q A X, ठीक है। अल्टरनेटिव सेगमेंट थ्योरम आपने पढ़ी है ना, अल्टरनेटिव सेगमेंट थ्योरम से क्या आप यहां एक चीज नजर कर पा रहे हो क्या? क्या आप एक चीज देख पा रहे हो अल्टरनेटिव सेगमेंट थ्योरम? अगर ये स्पर्श रेखा है तो ये कौन सा एंगल निकल कर दे देगा? ये वाला आ जाएगा क्या? हाँ, और ये अल्टरनेटिव सेगमेंट है तो ये वाला आ जाएगा क्या? 62 और 49। बोलिए हाँ या ना, यस या नो बोलते जाइए बस। बोले सर बिल्कुल ठीक है, कोई इशू नहीं है मेरे को, आराम से निकल कर आ गया ये 111। आपको ये निकालना है तो मैं इतना निश्चित तौर पर कह सकता हूं कि जब 111 आ गया, और इतनी हड़क क्यों ले रहे हैं हम भाई, ये वाला भी तो 111 ही होगा, और अगर ये 111 हो गया तो ये 69 हो जाएगा, क्योंकि 180 होना ही है आमने सामने वाले कोणों का। तो ये आंसर आ गया आपका, क्योंकि ये तो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन जाएगा। अगर मैं इस पी पॉइंट को यहां से लेकर चल भी लेता हूं तो क्या दिक्कत है, है ना? समझ में आ गई बात? तो आपका जो राइट आंसर है वो 69 आपका इजीली निकल कर आ गया बाया साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। चलिए अगला देखते हैं। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन गया ना, तो ये 111 तो ये 69, क्योंकि हम जानते हैं साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में चारों बिंदु कहां होते हैं, वृत्त की परिधि पर होते हैं, और होते हैं तो होते हैं बस, इसको देने की भी कोई आवश्यकता, आवश्यकता है ही नहीं, ये तो वैसे भी साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल से निकल गया। आई बात समझ में आपको? हाँ सर कैसे साइक्लिक हुआ ये बच्चा पूछ रहा है। ऐसे हुआ साइक्लिक कि चारों पॉइंट देखो ये रहे, अगर किसी वृत्त पर चारों बिंदु हों तो आमने सामने वाले का 180 होता है, तो इसका नहीं पता कोई बात नहीं, लेकिन आमने सामने वाले का तो 180 होता है। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा कौन सी प्रॉपर्टी लगी है यहां पर। एक तो लगी है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, और एक कौन सी लगी है मेरे दोस्तों, एक प्रॉपर्टी लगी है अल्टरनेटिव सेगमेंट, अल्टरनेटिव सेगमेंट, ठीक है। अल्टरनेटिव सेगमेंट की वजह से ही तो ये 49 हुआ और ये 62 हुआ, पता है ना आपको। ये वाली ऐसे याद आएगी, देखो कुछ बच्चे भूल जाते हैं, थोड़ा कम कम थोड़ा दिमाग में रखते हैं। ये वाली थ्योरम जहां पर ये वाला जो एंगल होता है इस वाले एंगल के बराबर होता है और ये वाला जो एंगल होता है इस वाले एंगल के बराबर होता है, अल्टरनेटिव सेगमेंट। अगला क्वेश्चन देखिए, आराम से बनाइए क्योंकि हर एक क्वेश्चन बहुत कुछ सिखाएगा डियर। मैं हमेशा कहता हूं कि जब भी Geometry करो तो सारे कंसेप्ट एक साथ पढ़ने के लिए ये सबसे शानदार रहने वाला है। तसल्ली से करिएगा, है ना, जल्दबाजी मत करना। आराम से डायग्राम बनाओ, बनता है ठीक है, नहीं बनता है कोई बात नहीं, आराम से देखो कि मैं कैसे कर रहा हूं। देखो क्या बोला जा रहा है गुरुजी, मैं बोल रहा हूं कि ओ केंद्र वाले, केंद्र ओ वाले एक वृत्त में एडी आपका क्या है, व्यास है। केंद्र ओ वाले एक वृत्त में एडी आपका व्यास है और एडी अगर व्यास है तो वह कहां से होकर गुजरेगा, केंद्र से होकर गुजरेगा। ये एडी आपका क्या हो गया, एक व्यास हो गया। एसी एक जीवा है, एसी एक जीवा भी है, ठीक है, तो यानी कि एसी एक जीवा है सर, मैंने जीवा बना दी। तकलीफ आए तो बता देना कुछ, है ना। ये कॉर्ड बना दिया ना, बी ए सी पर कोई बिंदु है और ओ बी बराबर आपका कितना है, पांच है, तो बी मैंने यहां कहीं बना लिया जिससे कि मैं एक पॉइंट आपका बना रहा हूं ओ बी, ओ बी, जो कि इसकी वैल्यू आपको दे रखी है पांच, जैसा कि क्वेश्चन बोल रहा है। ओ बी ए, ओ बी ए यानी कि ये वाला एंगल आपको दे रखा है साठ डिग्री। अब मैं जानता हूं कि ये वाली एंगल आपको दे रखा है साठ डिग्री, डीओसी, डीओसी मतलब थोड़ा सी इधर की तरफ होगा, आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं। तो थोड़ा सा सी को इधर सरकाना था, कोई बात नहीं, मैं ऐसे बोल देता हूं कि डीओसी, हालांकि लग नहीं रहा साठ, लेकिन फिर भी आपको मानना पड़ेगा अब कि ये भी साठ डिग्री बोला है।
किसी को यहां तक कोई तकलीफ तो नहीं है सज्जनों, बता दो यार, ऐसी टेंशन मत लिया करो क्योंकि क्वेश्चन तो ऐसे ही बनने वाले हैं पेपर में। तो मैं ये जरूर कहूंगा आप लोगों से, और अभी भी कह रहा हूं कि भाई ऐसी बात है तो ये भी आपकी त्रिज्या है और ये भी आपकी त्रिज्या है, है कि नहीं? बोले बिल्कुल ठीक कह रहे हो सर, कोई इशू नहीं है यहां पर। हाँ आंसर तो वही आने वाला है। हाँ रेनफॉल बहुत जगह हो रहा है, आप प्लीज ध्यान दीजिए। मैं थोड़ा सा सी को टिल्ट करना चाहता हूं जिससे कि आपको फील आए थोड़ा सा, तो थोड़ा सा प्लीज शांति बनाए रखना, हबड़ तबड़ नहीं करनी है क्योंकि क्वेश्चन में थोड़ा सा मैं लाइन को आगे करना चाहता हूं। हटो आप, आप भी हट जाओ, आप भी हटो, चलो इसको भी हटा देते हैं। एसी को थोड़ा सा टिल्ट कर रहा हूं, समझ रहे हो ना क्यों? हाँ आप, अब आप कहोगे सर हमें कैसे पता चलेगा? हाँ वो प्रैक्टिस से पता चलेगा ना। और ये केंद्र आपको मैं बता देता हूँ, ये केंद्र है आप, ठीक है, इसको हम सेंटर मान लेते हैं। इसको सेंटर को मैंने क्या मान लिया था, ओ केंद्र माना है। प्लीज परेशान मत होना, मैं हर चीज समझाने के लिए आपको कर रहा हूं। और ये आपका जो एडी आपका व्यास है और आपका बी पॉइंट यहां कहीं आपने मान लिया है गुरुजी, और ये आपने इस तरह से मिला दिया गुरुजी, और मिलने के बाद में आपको पता लग गया कि ये आपका पांच दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये एसी है और देखो एक एंगल डीओसी दे रखा था, तो मैंने इसलिए ये सब किया कि डीओसी लगे कि ये साठ डिग्री है। और आपको जानकर भी अच्छा लगेगा कि ये अगर साठ डिग्री है और ये वाली भुजा और ये वाली भुजा भी बराबर है, दिख रही है आपको, दिख रही है? तो मैं आपसे कह सकता हूं कि अगर आप ये राइट एंगल ट्राइंगल बना रहे हैं, मतलब सॉरी ट्राइंगल बना रहे हैं, तो इसके सामने का कोण भी और इसके सामने का कोण भी बराबर होगा, यानी कि ये भी साठ डिग्री होगा और ये भी साठ डिग्री होगा, इसके सामने का और इसके सामने का, क्योंकि ये तो साठ दे रखा है। किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? और ये साठ डिग्री पहले से ही गिवन है, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? वो सब बिल्कुल भी नहीं है, आप चलने दो, कोई टेंशन नहीं। मैं यहां तक कोई दिक्कत नहीं थी, यहां तक हमने सारा काम किया। ये ओ भी मेरे को पांच दे रखा है तो मैं बस वो देख रहा हूं। अब मुझे क्या निकालना है, मुझे बीसी की लंबाई निकालनी है कि सर ये बीसी क्या होगा ये बता दो आप। मैं हमेशा से ये समझता हूं कि अगर आप यहां तक निकाल पा रहे हो तो आप एक चीज तो समझ गए होंगे कि ये जो पूरा है ये तीस डिग्री हो जाएगा क्या? अब हां या ना में जवाब आपको देना पड़ेगा, लेकिन मैंने ये तीस डिग्री लिखा है, क्या आपको समझ में आया क्या? हाँ सर साठ क्यों होगा, एंगल सेम है, साइड भी सेम होता है ना भाई। ये साठ इसलिए हो गया क्योंकि दोनों भुजाएं बराबर हैं। क्यों है? क्योंकि त्रिज्या है वो, तो इसके सामने का कोण इसके सामने का कोण बराबर होना था। अब ये साठ है तो बचे हुए एक सौ बीस में से साठ साठ ही होगा। अब ये तीस कैसे हो गया बताओ, किस किस को पता है कि ये थर्टी कैसे हो गया? सर व्यास द्वारा परिधि पर बना हुआ कोण नब्बे डिग्री होता है, तो ये तीस होगा, ये तो साठ है ही। चलो बहुत अच्छी बात है। अब धीरे धीरे आएंगी चीजें। अगर मैं अगर अब मैं ये कह देता हूं यार कि अगर ये आपका तीस है ये आपका 30 है और यहां पर कोई बिंदु है तो ये कितना हो जाएगा 120। बोलिए, अरे बोलिए, ये वाला एंगल 120 क्यों? रैखिक कोण युग्म से इसका 180 होना अनिवार्य है। तो ये 120 हो गया तो ये वाला भी कितना हो जाएगा 30। हाँ या ना बोलते जाइए बस। अरे हाँ गुरुजी, तो मैं वही तो कह रहा हूं, आपको बीसी चाहिए तो इस 30 डिग्री के सामने बीसी है और इस 30 डिग्री के सामने ओबी है, तो ओबी अगर 5 है तो बीसी भी आपका क्या होगा, 5 होगा। मजा आया या नहीं आया? क्योंकि देखो समझ समझ का खेल है, आप अगर नहीं समझेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। और मैं आपको हर एक स्टेप समझाना चाहता हूं क्योंकि एग्जाम से पहले क्लैरिटी आ जाना बहुत आवश्यक होता है। देखो भाई अपने जमाने में तो यही बात है, 5 ही होगा क्योंकि आपका आइसोसेलेस ट्रायंगल बन गया। आराम से समझो यार, देखो जल्दबाजी मत करो क्योंकि Geometry थोड़ा संवेदनशील टॉपिक है, आप इससे दूर भागोगे मुझे पता है, और आपको करना भी है ये, तो दोनों ही चीजें होती हैं। तो दोनों चीजों में एक चीज दिमाग रखें कि करने के लिए उतरना पड़ेगा, है ना, उतरो और करो। अगला क्वेश्चन डायग्राम बनाओ तसल्ली से। चलिए भैया करिए। हाँ आइए सर, ओ केंद्र वाले एक वृत्त में, ओ केंद्र वाले एक वृत्त में ए बी जो है व्यास है और सी डी जो है जीवा है। अब देखते हैं, चलो ठीक है। सबसे पहले आपको क्या बनाना है, एक ओ केंद्र वाला एक वृत्त बनाया और इसमें एक ए बी को व्यास बना दिया। ये ओ केंद्र है, ए बी को आपने क्या बना दिया, एक डायमीटर बना दिया। सी डी एक जीवा है और एक दूसरे को ई पर प्रतिच्छेद करते हैं। अब कोई एक भाई ये, ये भी एक जीवा ही होती है एक तरीके से अगर नोटिस किया जाए तो ढंग से, हालांकि कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने एक सीडी जीवा बनाई जो एक दूसरे को ई पर प्रतिच्छेद करती है, तो मैंने एक ऐसे जीवा बना दी, किसी को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। सीडी वह किस पर प्रतिच्छेद कर रही है? ई पर। एसी और एडी को जोड़ा जाता है, क्या बोला जा रहा है सर? एसी और एडी को जोड़ा जाता है। मैं इनको जोड़ देता हूं हाँ, इस कलर से, ठीक है। एसी को जोड़ दिया और एडी को जोड़ दिया। एसी और एडी को जोड़ा जाता है सर, बिल्कुल जोड़ दिया। बीओसी 48 है, तो बीओसी, अरे वाह, ये 48 है। एक एंगल आपको दे रखा है भाई बीओसी 48। हालांकि मैं ओ को थोड़ा सा इधर खिसका सकता हूं, लेकिन कोई बात नहीं। एओडी, ठीक है, बीओसी ठीक है ना अपना, नहीं उल्ट मतलब थोड़ा सा ज्यादा बन रहा है, तो मैं सी को इधर ले आऊं, ज्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। टेंशन नहीं लेने का है, कुछ भी नहीं करा अभी तक हमने, हमने बस टेंशन नहीं ली। हमने ये आपका केंद्र बनाया ओ, इसको डी इधर ले लेता हूं, सी इधर ले लेता हूं, जिससे कि थोड़ा सा मेरे को बी ओ सी अच्छा लगे। आप समझ रहे हो ना मैं क्यों कर रहा हूं ये सब? हाँ, अगर नहीं समझ रहे हो कोई टेंशन नहीं है, मैं समझा दूंगा। मैंने ये बी ओ सी इसलिए ऐसा बनाया कि 48 दिखे यार, बाकायदा थोड़ा न्यून कोण सा दिखे। अब ठीक लग रहा है, इससे मुझे पता भी चल गया कि यार डी नीचे है, सी मतलब डी ऊपर है, सी नीचे। अब ए ओ डी, ए ओ डी, अब देखो ये ए ओ डी अब लग रहा है 90 से ज्यादा, तो ऐसे फील आ जाता है अपने आप थोड़ा सा। तो ये मैंने देख लिया कितना आया, 100 डिग्री आ गया, ए ओ डी 100 डिग्री आ गया। तो सी ई बी का माप बताओ, सी ई बी का ये वाला एंगल आपको निकालना है। तो सबसे पहले आपका काम क्या होता है, डायग्राम बनाना। आप सभी लोगों ने बना लिया, आपको तकलीफ तो नहीं आई ना किसी को? मैं ये जरूर देख रहा हूं कि ओसी और ओडी मेरी क्या है, रेडियस है, ये बराबर होगी क्या? ओसी बराबर ओडी बराबर होगा सर, क्योंकि ये एक त्रिज्या है। ओसी बराबर ओडी होगा क्योंकि ये आपकी क्या है, रेडियस है, कोई यहां तक इश्यू नहीं है मेरे लिए और ना ही होगा। मैं कह सकता हूं कि एओडी और बीओडी, तो यहां मैं ये निकाल सकता हूं क्या, 80 डिग्री, ये वाला एंगल 80 डिग्री आ गया क्या? अरे बोल दो यार, रैखिक कोण युग्म से ये 100 है तो ये 80 होगा लीनियर पेयर से। बोले ठीक है, अब ये पूरा 128 आ रहा है बीच वाला एंगल, चलो सर अच्छी बात है, ये पूरा डीओसी निकल कर आ गया, ये भी बराबर है, ये भी बराबर है, बराबर है। तो मैं जरूर कहूंगा कि इसके सामने का ये वाला कोण और इसके सामने का ये वाला कोण बराबर होगा नहीं होगा? बोलते जाओ यार, आप लोग बोलते जाओ भाई। ये 128 है, अब 128 बचा कितना, दो तीस हो जाएगा, बावन, तो ये वाला 26 हो गया।
180 होने के लिए, और ये 26 हो गया। अरे वेरी गुड, आ गया ना। चलो अब आपको क्या निकालना है, ये निकालना है। तो आप ये देख रहे हो क्या, ये इस तरह का एक ट्रायंगल बन रहा है जिसमें ये वाला कोण पता है आपको, ये वाला कोण पता है आपको, ये निकालना है भाई ये कोण। तो आंतरिक कोणों का योग 48 प्लस 26, आंसर कितना आया, इसको मैं दो दे देता हूं तो 50 और 22 आपका बेहतर, 50 और दो दे चौहत्तर आ गया। कैसा लगा सच सच बताना, देखो समझ में आना चाहिए आप लोगों को। 74 आंसर आएगा और ये चीज क्वालिटी समझ में आ रही है। ऐसे क्वेश्चन वाकई में मेंस में भी आते हैं यार, सीबीटी टू में भी पूछा जा सकता है, SSC सीएचएसएल में भी, सीजीएल में भी पूछे जाएंगे ये, तो आप इन्हें इग्नोर ना करें क्योंकि ये आएंगे और Geometry खुलकर आपको समझ में आएगा। ऐसे ही आती है Geometry, देखो रियल बात है। आ रहा है ना आराम आराम से, वेरी गुड। ये आना चाहिए बस कि मैं कैसे सारे एंगल्स निकाल पा रहा हूं, कौन कौन सी थ्योरम। जब तक डायग्राम नहीं बनाओगे तब तक कुछ नहीं दिखेगा, और डायग्राम बनाते ही सब कुछ दिख जाएगा आपको। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये बीच में 64 है, आराम आराम से करिए। आज शाम को मेला भी है, शाम को पांच बजे, साढ़े पांच बजे, छह बजे, साढ़े छह बजे percentage, profit loss, simple interest और कंपाउंड इंटरेस्ट के 2021 में पूछे गए प्रश्न कराऊंगा। सब लोग जरूर देख लेना उस वीडियोस को, लाइव आएंगी वीडियोस है ना यूट्यूब चैनल इसी पर। तीन बजे कैच the math होता है, रेगुलर देते रहिए बस। अब ये क्वेश्चन देखने में आप लोगों को टफ लगेगा, लेकिन ये सबसे आसान क्वेश्चन है। आप लोगों ने समझा है इस क्वेश्चन को तो आप कर सकते हैं। देखिए कैसे, दी गई आकृति में पीक्यू आपका एक अर्धवृत्त है सर, तो मैंने कहा सर पीक्यू मेरा एक अर्धवृत्त है। अच्छा, पीएबीक्यू का व्यास है, पीएबीक्यू का व्यास, पीक्यू अर्धवृत्त पीएबीक्यू का व्यास है। अच्छा, ओ एक केंद्र है, एओबी दे रखा है चौसठ, और बीपी जो है ए क्यू को एक्स पर काटता है, है ना, ए क्यू को किस पर काटता है, एक्स पर काटता है। अब मैं जो आंसर देख पा रहा हूं बाकी बहुत अच्छे आ रहे हैं, लेकिन ठीक है देखते हैं। आपको ए ओ बी दे रखा है चौसठ, तो ये वाला जो हिस्सा है लाल वाला, ये चौसठ है बीच में, किसी को कोई इशू नहीं है। तो मैं ये कह सकता हूं क्या दोस्तों, प्लीज सामने देखिएगा, प्लीज डियर, ये वाला ये कितना होगा, अभी आपको ऐसे समझ में भी आ सकता है, हालांकि मैं पूरा बना नहीं पा रहा हूं, लेकिन मैं डायग्राम को बड़ा कर रहा हूं। बाकी देखो चौसठ दे रखा है आपको, ए एक्स पी निकालना है, यानी कि ये निकालना है। मैं अभी दो सेकंड में देखो ये डायग्राम को बड़ा करके दिखाता हूं आपको, है ना। आई थिंक, अब आई थिंक ये पूरा क्लियरली विजिबल होगा आपको डायग्राम, और इसमें हम बहुत कुछ करेंगे अब, ठीक है। प्लीज मजा नहीं आए तो फिर मेरे से कह सकते हो, और अगर आ जाए ना फिर किसी से कुछ नहीं कहना है, चुपचाप सीखने में ध्यान देना है। प्लीज ध्यान दीजिए, मैं बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ चल रहा हूं इस पे। तो मैं कहता हूं देखो सर ये चौसठ है, आपने बिल्कुल मेंशन किया, हमें अच्छा लगा, ये बिल्कुल चौसठ है, सिक्सटी फोर। ओके, अब मैं देखता हूं कि यार ये ए बी, ए बी जीवा द्वारा केंद्र पर बना हुआ कोण है, तो इस ए बी जीवा द्वारा परिधि पर बना हुआ कोण कितना होगा? ये परिधि तो है, तो क्या ये एंगल बत्तीस हो जाएगा क्या? बोलिए यार, हाँ या ना में जवाब दे दो। इसी ए बी चाप द्वारा केंद्र पर बना हुआ कोण, इसी ए बी चाप द्वारा परिधि पर बना हुआ कोण। बोले यार ये बात तो गुरुजी बढ़िया है, ये बात तो जोरदार है। अगर मैं कह देता हूं कि ये व्यास है और इस व्यास द्वारा ये वाला पूरा कोण, कौन सा वाला, ये वाला, क्या नब्बे डिग्री होगा? ये इस वाले व्यास से बन रहा है ना, ये वाला दिख जाएगा, ये वाला एंगल पूरा नब्बे डिग्री। कोई टेंशन है क्या? कोई दिक्कत यहां तक? देखो पी ए क्यू नब्बे डिग्री दिख रहा है, आराम से, टेंशन नहीं लेने का है, क्योंकि पी क्यू आपका डायमीटर है। आपको क्या निकालना है? पी एक्स ए निकालना है, या यही तो निकालना है, P X A, P X A. हाँ भाई निकालना तो यही है। आ रहा है क्या? क्या निकल कर आया? ए एक्स पी निकालना है, A X P, A X P. बाहर का क्यों निकाल रहे हो भाई, अंदर का ही निकाल लो। हाँ ये लो फिफ्टी एट। क्या सबका आंसर आ चुका है?
मैं बाहर का निकाल रहा हूं, ए एक्स बी होता बाहर का तो अंदर का होगा ना ए एक्स पी, तो मुझे लगा पी यहाँ है तो पी है तो अंदर का ही निकलेगा। समझ रहे हो ना कि बाहर का क्यों नहीं, क्योंकि यार वो ए एक्स बी होता यूं जाता ना वो, हमें तो ए एक्स पी चाहिए तो अंदर का चाहिए। तो ये नब्बे है, ये बत्तीस है, इस वाले ट्रायंगल की बात कर रहा हूं, नीले नीले अंबर में चांद जब आए। मजा आया नहीं आया बताओ? कठिन नहीं है यार, क्लैरिटी होना बहुत जरूरी है। पता है आपको ऐसे क्वेश्चन में है ना कठिन नहीं लगेगा एक सिंगल क्वेश्चन भी, लेकिन करते नहीं है हम शुरू से, बस हमारी आदत यही रह जाती है हमेशा। आप करोगे ना तो सब कुछ आसान है, ये आपके सामने सबूत है। चलिए सर अगला क्वेश्चन देखते हैं, आप इसको ट्राई करिए। ये सारे एक नंबर हैं, आपको मजा आ जाएगा, आपको हर एक थ्योरम रिवाइज हो जाएगा। चक्रीय चतुर्भुज पर बेस्ड है, आप एक बार अपना दिमाग लगाएं। आंसर क्या हो रहा है देख लो ना यार, अड़तीस हो रहा है, अट्ठावन हो रहा है, अट्ठावन है ना ऑप्शन में, अड़तालीस आ रहा है। हाँ एक सौ अस्सी में से घटा दो यार एक सौ बाईस को, अट्ठावन आएगा, सही है सर। थ्री पी एम, हाँ थ्री पी एम सी टी एम। देखो सर ये क्वेश्चन कैसे होगा, पी क्यू आर एस एक चक्रीय चतुर्भुज है। चक्रीय चतुर्भुज क्या होता है आप बताओ, चक्रीय चतुर्भुज क्या होता है सर? एक ऐसा चतुर्भुज जो कि वृत्त के अंदर होगा और उसके चारों पॉइंट कहां होंगे, वृत्त की परिधि पर होंगे, वह चतुर्भुज क्या कहलाएगा? चक्रीय चतुर्भुज कहलाएगा। मैंने पी क्यू आर एस को इस तरह से बना दिया, कोई टेंशन नहीं है, मैं पूरा आपको अच्छे से समझाऊंगा क्योंकि ये बहुत बड़ी अच्छी थ्योरम है जो पेपर में आती है। मैंने इसको P Q P Q R और एस, अब पी क्यू दे रखा है सर आपको कितना, चौदह पॉइंट चार, क्यू आर आपको दे रखा है बारह पॉइंट आठ, एस आर आपको दे रखा है नाइन पॉइंट सिक्स, तो पी एस क्या होगा? कृपया करके आप वो ना सोचें जो कई बच्चे सोचते हैं, वो एस उस वाले में होता है जब किसी चतुर्भुज के अंदर आप किसी वृत्त को फंसा देते हो, तब आमने सामने की भुजाएं आमने सामने की भुजाओं के बराबर होती है। मेरी बात समझ में आ रही है? इसको भी लिख लो हाथ के हाथ, जिससे कि दोनों में कंफ्यूजन ना रहे। तब आप कह सकते हो कि P Q plus S R बराबर होगा P S plus Q R के। ये कब होता है? जब वृत्त जो है उस चतुर्भुज के अंदर है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में ऐसा नहीं होगा, कृपया करके ध्यान दें। ये बात समझ में आ गई बात? चलो, ये चीज और ये चीज अलग है ना, आप बिल्कुल ऐसे नहीं कर दें। हाँ, अब क्वेश्चन क्या कह रहा है sir? P R, P R कहां है? ये रहा, आराम आराम से है ना। पी आर ये आपका एक डायगोनल है, क्यू एस को द्विभाजित करता है, ये क्यू एस है। सुनना, क्यू एस को द्विभाजित करता है, क्यू एस को, यानी कि ये जो पी आर है ये क्यू एस को द्विभाजित करता है। तो जिसके रेस्पेक्ट में द्विभाजित हुआ है ना, सिंपल सा लॉजिक बता रहा हूं आपको, हमेशा दिमाग में रखना है, जिसके रेस्पेक्ट में द्विभाजित हुआ है ना, आप उसके बात करिए बस मेरे से, आप खत्म, और कुछ बात नहीं करनी आपको, जिसके रेस्पेक्ट में हुआ है। तो देखो इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन बराबर कर दीजिए इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन। ये हमेशा याद रखना, जिसके रेस्पेक्ट में द्विभाजित हुआ है ना, जैसे कि ये है दो भागों में बटाना, तो उस वाले भाग के दोनों साइड्स का मल्टीप्लीकेशन, यानी कि 14.4 इंटू बारह पॉइंट आठ बराबर कर दो हमेशा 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 9.6 इंटू एक्स, यानी कि पीएस। सॉल्व करते हैं, देखो चौबीस चौके छियानवे और चौबीस इंटू कितना हो जाएगा छह, एक सौ चौवालीस। चार से काटा, चार तिया बारह, चार दो नहीं आठ, तो आंसर आ गया 19.2। मेरी बात आपको समझ में आ गई? नहीं आई है तो समझ लो, ये पेपर निश्चित, ये क्वेश्चन निश्चित तौर पर आपके पेपर में छप गया है। मैं दोबारा से दिमाग में रखता हूं ये चीज आपको, कि जिससे कि आपके दिमाग में ये रहे भाई, क्योंकि ये आती है, मजाक नहीं कर रहा हूं। जैसे कि ये द्विभाजित है ना, तो आप ऐसे द्विभाजित बना लो। तो अब जो दो भागों में बट रहा है, जैसे कि क्यू एस बट रहा है, तो क्यू एस के इर्द गिर्द वाले नहीं, आपने जिसने बांटा है उसके एक तरफ और इस तरफ वाले ले लो, जिसने बांटा है ऐसे मान सकते हो ना। ये बीच में 110 है, वो बिल्कुल ही नहीं दिख रहा है, तो इसको मैं बना देता हूं डायग्राम को।
एक चक्रीय चतुर्भुज है सर, चक्रीय चतुर्भुज में आमने सामने के कोण 180 होते हैं, ध्यान रखना है ना। अब पी क्यू एस आर के समांतर है, अच्छा ये समांतर है, हालाँकि बनाया नहीं ऐसा मैंने, लेकिन समांतर से हमें पता लग जाता है कि ये जो होगा 180 होगा, तो 110 ये हो गया, तो ये 70 हो गया। आपसे क्या पूछा गया है, पी क्यू आर, यानी कि आंसर 110 ही आएगा, है ना। आंसर क्या आएगा भाई, आंसर 110 होगा। अब पता नहीं क्यों 70 दे रहे हो यार, मतलब यार कुछ भी यार, मतलब है कुछ भी, ऐसा मत करो, इतनी बड़ी बेवकूफी क्यों कर रहे हो तुम यार। मतलब साफ साफ दिख रहा है कि समांतर है तो संग आंतरिक कोणों का 180 होना चाहिए, तो ये 110 ही तो होगा। अगला करिए, चलिए, ये शानदार क्वेश्चन है, डायरेक्ट आएगा इस पे आंसर, है ना। सर एबीसीडी एक आयत है, आयत है, गाना है ना इस पे, तुझे कैद कर लिया है आयत की तरह। पी क्यू क्रमशः बी सी और ए डी के मध्य बिंदु हैं। बी सी का कौन है, पी है, और ये क्यू है, मध्य बिंदु है, यानी कि कहानी बिल्कुल स्पष्ट आपके सामने नजर आती हुई। आर पी क्यू पर कोई बिंदु है, अब कहीं पे भी हो सकता है ये आर बिंदु, तो ए आर बी का क्षेत्रफल बताओ। हमेशा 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 लाइफ में याद रखना कि ये बिंदु कहीं पर भी हो, कहीं पर भी, तो अगर आपको ट्रायंगल ए आर बी का क्षेत्रफल निकालना है तो वह आयत के क्षेत्रफल का क्या होगा, पहले से ही आधा है फिर और आधा हो जाएगा, यानी कि एक चौथाई होगा रेक्टेंगल एबीसीडी के एरिया का। रेक्टेंगल एबीसीडी के एरिया का वन बाई फोर्थ होगा, ये हमेशा याद रखना। सर ये कहीं पर भी हो सकता है ये पॉइंट, बिल्कुल ये आर पॉइंट वेरी करता है, कहीं पर भी हो सकता है, लेकिन ये हमेशा एक चौथाई ही होगा। आइए अगला, कल कोऑर्डिनेट Geometry होगा भाई, है ना, तैयार है ना, तैयार तो तुम हो वैसे।
हाँ, आईएएस के इंटरव्यू में यह भी पूछा जा सकता है कि तुझे कैद कर लिया है आयत की तरह, इसमें आयत का क्या अर्थ है बताइए। पी क्यू आर एस एक वर्ग है सर, एस आर टी एक समबाहु त्रिभुज है, एस ओ आर बताओ। एस आर टी यानी कि मैं ये कह सकता हूं ये साठ डिग्री हो गया, हाँ कह सकते हो, कहना क्या है, मैं देखो इस तरह के ले रहा हूं ना, एस आर टी, ओके समझ में आ गया। एस ओ आर निकालना है तो मैं जूम कर रहा हूं, जूम बराबर जूम है ना, चलो अब दिख जाएगा सर। देखो आपने जैसा कि बोला सर एस आर टी यानी कि ये साठ डिग्री मैं कह सकता हूं, और ये कहना उचित भी है क्योंकि समबाहु त्रिभुज है, ठीक है कहो और कुछ, ये भी साठ डिग्री है, कोई दिक्कत नहीं क्योंकि एस आर टी पूरा है ना। हमें निकालना क्या है, हमें ये निकालना है, ये भी पूरा साठ ही है। लेकिन मैं जानता हूं कि जो डायगोनल होता है ना, वर्ग है तो डायगोनल आपको कोण समद्विभाजक भी होता है। ये पैंतालीस है तो ये वाला पंद्रह हो गया, तो ये कितना हो जाएगा एक सौ पांच, तो ये हो जाएगा आपका पिचहत्तर। तो आपका जो राइट आंसर आना चाहिए वो सेवेंटी फाइव आना चाहिए। तो seventy five will be your right answer. आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि यहाँ एक प्रॉपर्टी लग रही है कि जो रेक्टेंगल, सॉरी जो स्क्वायर होता है उसके जो विकर्ण होते हैं वो एंगल बाइसेक्टर होते हैं। जैसे कि हर कोण नब्बे डिग्री है तो उसका एंगल बाइसेक्टर पैंतालीस हो गया। कॉमन सेंस लगाना था, आंसर पाना था और बल्ले बल्ले हो जाती। फिर अगला प्रश्न करके बताएंगे आप, आराम से करिए। एबीसीडी क्या है? एक समलंब है। एबीसीडी क्या है? एक समलंब है। जहां पर बोला गया है क्या, जहां पर बोला गया है गुरुजी, जैसे कि ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। एडी कितना है? एडी एडी आपका 10 है सर और बीसी आपका 18 है, इसलिए ये बड़ा लिया। एबीसीडी का क्षेत्रफल भी दे दिया तो सीडी का मान बता दो, यानी कि उस सीडी का मान आपको निकालना है और एडी जो है वो बीसी के पैरेलल है, यानी कि इसलिए ये दोनों आधार हो। बीसी बराबर आपको 18 दे दिया, ठीक है, और एरिया दे दिया 70। मैंने यहाँ से लंब डाला, मैंने यहाँ से भी लंब डाला। आप भी जानते हैं कि यार ये तो पैरेलल है तो ये 10 हो जाएगा ये वाला हिस्सा, ठीक है। अब कोई बात नहीं है, बाकी 18 में से बचेगा जो 8 8 वो 4 4 में बढ़ सकता है, लेकिन मैं इसके लिए डैम श्योर नहीं हूं। लेकिन अगर मैं बांट देता हूं क्योंकि ये आइसोसेलेस ट्रेपेजियम है तो हमारे लिए थोड़ी कहानी आसान बन सकती है। चलिए कोई नहीं, हम निकालते हैं एरिया। एरिया बराबर होता है एक बटे दो समांतर भुजाओं का योग जो कि 28 आ रहा है इंटू इनके बीच की दूरी जो कि बहुत ज्यादा आवश्यक है। तो h बराबर आ गया 5। तो जब h बराबर आपका ये 5 आ ही गया है, आपको क्या निकालना है? CD निकालना है। तो कैसे निकालोगे? 25 प्लस 16 अंडर रूट इकतालीस, तो अंडर रूट इकतालीस आपका राइट आंसर आएगा भाई, ठीक है। और ये ध्यान रखना ये कौन सा ट्रेपेजियम है, आइसोसेलेस ट्रेपेजियम है। अगला, मजा आ रहा है डियर क्वेश्चन करने में? आएगा। ये समांतर चतुर्भुज पर है भाई। एबीसीडी एक समांतर चतुर्भुज है। एबीसीडी क्या है? एक समांतर चतुर्भुज है। क्या बोलते हैं भाई, कृपया करके ध्यान दें। आपसे बोला जा रहा है सर एबीसीडी एक समांतर चतुर्भुज है, मैंने इसको मान लिया ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है।
ए का द्विभाजक डीसी से ई पर मिलता है। आई थिंक मुझे छोटा बनाना चाहिए। ऐसा अचानक से क्यों? क्योंकि वो मिल रहा है ना आगे यार, दिक्कत आएगी फिर वही वाली बात, चिक चिक, तो अपन नहीं चाहते जिंदगी में, ठीक है, नीट एंड क्लीन काम करना चाहते हैं अपन, ठीक है। ये ए हो गया, ये बी हो, ये A B C D, A B आपका दस है और ए डी आपका छः है, ये भी छः होगा और ये भी दस होगा, कोई दो राय नहीं है। ए का द्विभाजक डीसी से ई पर मिलता है। ए का जो बाइसेक्टर मैं बना रहा हूं ये बन गया बाइसेक्टर ए का, और ये द्विभाजक है और किससे मिलता है? डीसी से ई पर मिलता है और बीसी से एफ पर मिलता है, बीसी से एफ पर मिलता है। अच्छा, ये बीसी को हमने आगे बढ़ाया, हो हो तुम भी नाटक, पूरे नाटक। चलिए आइए, किस पर मिल रहा है भाई? एफ पर मिलता है, मिला दिया भाई, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो बोला गया सर सी एफ की लंबाई कितनी होगी, आप ये बताओ। अब आपको बस कॉमन सेंस लगाना है कि एडी जो है ना, अपना एडी जो है वो अपना जो बराबर होगा वो सी एफ के बराबर होगा निश्चित तौर पर, यानी कि एडी छह है तो ये भी छह ही होगा। अब आप मुझसे कारण पूछ लेते हो कि सर क्यों हो गया ये तो बताओ, क्योंकि जैसे ही मैं ट्राइंगल देख रहा हूं, इस वाले ट्राइंगल को और इस वाले ट्राइंगल को, तो निश्चित तौर पर मैं ये कह सकता हूं कि जो ट्राइंगल सीईएफ बन रहा है, क्योंकि ये वाला जो ट्राइंगल है सीईएफ ये इस तरह इस ट्राइंगल के बिल्कुल सिमिलर है, क्योंकि ये जब द्विभाजक काटेगा तो दो बराबर भागों में काटेगा, तो सेम कंडीशन बनेगी कि एक भुजा ये बराबर हो गई, ये भी बराबर हो जाएगा आगे जाकर, और आपका जो सीएफ हो जाएगा वो आपका निकल, अच्छा गड़बड़ हो गई ना, सी एफ छह थोड़ी होगा फिर, तो फिर क्या होगा सर, एक बार देखिए आप, है भाई क्या होगा, आठ होगा क्या? सी एफ की लंबाई आपको निकालनी है। मैं यहां देख रहा हूं कि ये ए का बाइसेक्टर है, अगर ये एंगल बाइसेक्टर है तो मैं इतना जरूर समझता हूं कि ये वाला जो कोण है, जैसे कुछ भी हुआ एग्जांपल ले लेते हैं, और ये पैरेलल है, तो क्या हम कह सकते हैं कि ये पैरेलल लाइन है, ये भी पैरेलल लाइन है। अब पैरेलल लाइन है तो ये वाला कोण इस वाले कोण के बराबर होगा। ऐसे मैं एग्जांपल ले रहा हूं, ये अल्फा ले लिया, ये अगर अल्फा है तो ये भी अल्फा होगा और ये भी अल्फा होगा। सही बात कह रहा हूं नहीं कह रहा, ये बताओ सर। ऐसा कैसे? क्योंकि देखो पैरेलल है ना। हाँ सर समझ में आ रहा है ना, ठीक है, ठीक, बिल्कुल ठीक है। एक कोण तो आपको समझ में आ गया, और, और ऐसा है कि ये मान लो अगर बीटा ले लिया आपने तो ये 180 माइनस बीटा होगा और ये बीटा हो जाएगा। अरे वाह यार, ये बात भी ठीक है। आ रही बात समझ में? हम्म, तो सी एफ की लंबाई क्या होगी? 6 होगी। हाँ बिल्कुल 6 होगी, ऐसे नहीं है ना। ट्राइंगल सी ई एफ में अगर ले लेता हूं तो ई एंगल ई एफ, अब एंगल कैसे निकालें यार, ई एफ सी और सी ई एफ, हाँ क्या करें, गड़बड़ हो रही है। लेकिन हम ये कह सकते हैं क्या, हाँ एग्जैक्टली, बिल्कुल सही फरमाया आप लोगों ने, कई सारे बच्चों ने सही आंसर दे दिया है और वह सही कारण भी दे रहे हैं, और मेरा कंफ्यूजन भी दूर हो गया, अचानक से आ गया था बेचारा। ए बी सी डी, ये ए बी 10 है, ए डी आपका 6 है, और ए का जो बाइसेक्टर है सर होने दीजिए आपको, डी सी को तो ई पर मिलता है और बी सी से एफ पर मिलता है। यहां तक तो मैंने डायग्राम बनाया बनाया। एक चीज और दिखा देता हूं कि अगर मान लीजिए कि मैंने इसको डी एफ को मिला दिया तो आप ये निश्चित तौर पर कह पाएंगे कि जो आपका ए डी है वो आपका डी एफ के बराबर होगा। हाँ ठीक है, जो आपका जो ए डी है ना वो डी एफ के बराबर होगा, क्योंकि सिमेट्रिक वाला पार्ट चला गया पूरा का पूरा। अगर एडी अगर आपका डीएफ के बराबर हो गया तो ये हिस्सा आपका 6 हो गया, ये हिस्सा 6 हो गया। अब आपको क्या निकालना है, सीएफ निकालना है, तो आपका एक ये तैयार हो गया ट्रायंगल, यार पता नहीं चल रहा मेरे को। सीई बराबर क्या हो जाएगा, देखते हैं भाई, इसको रखना यार, देखो दिमाग में नहीं बैठ रहा अभी। हाँ छह आएगा, चार आएगा। हाँ अब ई कॉमन पॉइंट है, ये जरूरी थोड़ी पता है भाई, जैसे पांच कर थोड़ी कर लोगे आप, हो सकता है क्या? नहीं, देखते हैं, चलो इसको थोड़ी देर में आ जाए, क्या पता कभी कभार अचानक से नहीं आता है और अचानक से कभी कभार हो भी जाता है। अगर यही क्वेश्चन रैंडम होता तो दो सेकंड में हो जाता है ना, तो होता है कभी कभार। चलो कोई नहीं, अगला क्वेश्चन पे दिमाग लगाते हैं अपन, इतना दिमाग क्यों लगाएं इस पर, पेपर में भी टाइम वेस्ट नहीं करें, ज्यादा बेटर है। <coughs> इंस्टेंटली कभी कभार तो आ जाए दिमाग में, नहीं आए तो नहीं आए भाई। अब बोला गया है sir P Q R S एक क्या है आपका, एक चतुर्भुज है, तो एक चतुर्भुज बना देता हूं, देखो पी क्यू आर एस एक चतुर्भुज बनाया। यहां बोला गया है सर एंगल पी और क्यू का द्विभाजक ओ पर मिलता है। मैंने कहा कोई बात नहीं, ये एक पी है, ये क्यू है, ये आर है और ये एस है। पी और क्यू का द्विभाजक किस पर मिल रहा है, ओ पर मिलता है। आर बराबर आपका सत्तर डिग्री है सर और एस बराबर आपका 130 है। तो मैं ये समझ चुका हूं निश्चित तौर पर कि ये द्विभाजक की बात कर रहे हो ना सर आप, बिल्कुल। तो देखो ये 200 हो गया, अब बचा कितना 160, क्योंकि 360 होता है टोटल। अब 160 है और आप पी ओ क्यू निकालना चाहते हो, तो मैं ये वाले एंगल का सम तुरंत बता सकता हूं 80 होगा और पी ओ क्यू कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा। मजा आया नहीं आया? तो ये इंस्टेंटली आपका आंसर आ जाता है इसमें, दिमाग का ही दिमाग ही नहीं लगाना ज्यादा आपको इसमें, है ना डियर, समझ में आ रहा है ना सर? ये क्यों 80 हो गया, क्योंकि देखो ये 200 है, अब इन दोनों का योग जो होगा वो 160 होगा, अर्धक है दोनों तो एक 80 हो गया, तो 80 ये है दोनों का योग, तो ये 100 हो जाएगा। अगला देखिए फिर इसी बात पे समलंब वाला है ना, इसकी भी डायरेक्ट थ्योरम होती है और पेपर में ये जरूर आएगा। सर कैसे आएगा जरूर, देखो एक समलंब चतुर्भुज आपको दे रखा है जिसमें एडी जो है बीसी के समांतर है। ऐसा बोला गया है कि जिसकी भुजा जो एडी है बीसी के समांतर है सर। एसी और बीडी विकर्ण ओ पर प्रतिच्छेद होते हैं। एसी है, एक बीडी है और वह किस पर प्रतिच्छेद हो रहे हैं, ओ पर प्रतिच्छेद हो रहे हैं, ठीक है। एओ कितना है, तीन है। ये देखो सीओ कितना है, एक्स माइनस तीन है।
बी ओ कितना है? थ्री एक्स माइनस नाइनटीन है और ये है एक्स माइनस का पांच। तो आपको x का मान निकालना है। तो आप ये निश्चित तौर पर जानते हैं कि ये समांतर है तो ये वाला कोण इस वाले कोण के बराबर होगा, ये वाला कोण इस वाले कोण के बराबर होगा। मैं तीन लाइन वाला एंगल है। अब इसके सामने जो भुजा है वो x minus पांच है, ऐसे किया करो, रटना नहीं है ना। और इसके सामने दो एंगल वाले के सामने ये है और दो एंगल वाले के सामने थ्री एक्स माइनस नाइनटीन है। इसी प्रकार बराबर कर सकता हूं, तीन वाले के सामने तीन है और इस तीन वाले के सामने x minus तीन है। बस क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लो क्वाड्रेटिक बनाकर, या फिर आप ऑप्शन से भी रख सकते हो, आप ऑप्शन से भी रख सकते हो डियर, कोई इशू नहीं है मेरे को। अब जब आप इसको क्वाड्रेटिक से सॉल्व करोगे तो एक्स स्क्वायर माइनस का तीन एक्स माइनस का पांच एक्स प्लस का पंद्रह is equals to nine x minus उन्नीस तिया सत्तावन। कोई दिक्कत आप लोगों को? बोले सर बिल्कुल नहीं है, मस्त चलने दीजिए आप। एक्स स्क्वायर माइनस का सत्रह एक्स सत्तावन और पांच बासठ और दस बहत्तर, तो आपको साफ साफ नजर आ गया आठ नाम बहत्तर। मजा आ गया भाई, क्वेश्चन करके अच्छा लग रहा है ना? देखो आपको अच्छा लगना चाहिए। कितने लोग Geometry के रिवीजन के इच्छुक थे, ये पूरा रिवीजन हो रहा है, इससे बेस्ट नहीं हो सकता, क्योंकि थ्योरम करना और उस पर क्वेश्चन करने में बहुत फर्क है। आ रही है बात समझ में मेरी? आनी चाहिए मेरी बात समझ में, क्योंकि थ्योरम पढ़ लिया हो गया काम, लेकिन रिवीजन तो बिना क्वेश्चन के संभव ही नहीं है ना भाई। पेपर में तो थ्योरम थोड़ी आएगी, रिवीजन आएगा, क्वेश्चन आएगा, तो आपको इससे बेस्ट नहीं हो सकता। अब 18 भुजाओं वाले बहुभुज के विकर्णों की संख्या निकाल सकते हो क्या? हाँ, n बराबर जब 18 है तो विकर्णों की संख्या होती है n इंटू एन माइनस तीन बटे दो, तो 18 गुणा पंद्रह बटे दो, एक सौ पैंतीस विकर्ण हो गए। सीखने को मिलता है। समबाहु त्रिभुज में बाह्य कोण और अंतःकोण का अनुपात दे रखा है, तो हम जानते हैं कि दोनों का योग 180 डिग्री के बराबर होगा। एक बराबर कितना आ गया? 36 डिग्री, तो बाह्य कोण कितना आ रहा है? बहत्तर डिग्री। तो आपकी भुजाओं की संख्या निकल कर आ सकती है क्या? 360 बटे बहत्तर, तो भुजाओं की संख्या निकल कर आ गई पांच, तो पांच आ गई, तो बस यही आंसर है, क्योंकि मैंने पहले बाह्य कोण निकाला तो उसमें 360 में डिवाइड कर दिया। समबाहुभुज में प्रत्येक अंतःकोण का मान ये है, भुजाओं की संख्या बताओ। अंतःकोण ये है तो बाह्य कोण कितना हो जाएगा बताना? चार डालोगे 24 हो जाएगा। तो बाह्य कोण अगर 24 डिग्री है तो भुजाओं की संख्या के लिए डायरेक्टली 360 में 24 का डिवाइड कर दो, बारह तिया छत्तीस और बारह दूनी चौबीस, पंद्रह आ गया। मजा आता है भाई। देखो एक नियमित अष्टभुज का केंद्र ओ है और एक वृत्त के अंदर, केंद्र ओ वाले एक वृत्त में अंतर्निहित है, तो उसका अनुपात, ये क्वेश्चन अच्छा है। तो एक अष्टभुज बनाइए आप एक वृत्त के अंदर, मैं आठ पॉइंट को अलाइन कर रहा हूं बस, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ। मैंने इन आठ पॉइंटों को अलाइन करके जोड़ने की सोच लिया, तभी अष्टभुज बन पाएगा। देखो यार रेगुलर और है यार, सभी भुजाएं बराबर है ना, प्लीज इन सब इन इसमें सभी भुजाओं को बराबर ही मानना आप, कहीं आप बुरा मान जाओ सर एक छोटी दिख रही है एक बड़ी दिख रही है। एक तरीके से ये अष्टभुज बन गया आपका, ठीक है। अब बोला गया है सर एक वृत्त केंद्र ओ है, ओके ओ ए बी, मैं इनका नामकरण कर देता हूं A B C D E F G H. तो ओ ए बी, ओ ए बी, ठीक है, और ए ओ बी, एक ये वाला कोण है और एक ये वाला कोण है। बताइए सर क्या होगा? हाँ, बताइए, आप बताइए, आराम से बताइए, टेंशन मत लीजिए, क्योंकि ये पेपर में प्रश्न आता है, नॉर्मल है लेकिन आता है। तो मैं जानता हूं सर ए ओ बी तो मैं निकाल लूंगा दो सेकंड में, क्योंकि ए ओ बी क्या होगा, 360 डिग्री के गोले में आठ भागों को बांटने पर बना हुआ होगा 45 डिग्री। तो ये वाला कोण तो 45 आ गया, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है भाई। सिंपल सी बात है, इस इस पॉइंट पर आठ ही तो बनेंगे ऐसे, आप सबको मिलाओगे तो आठ भागों में ही डिवाइड होगा, तो 45 तो ये तो आ गया, किसी को कोई दिक्कत? अरे टेंशन है क्या? बोले नहीं होनी चाहिए भाई। अब मैं इसी ट्राइंगल में देख रहा हूं तो ये भुजा और ये भुजा बराबर है ना, तो सामने के कोण भी बराबर होंगे, तो ये 45 हो गया, तो बचा हुआ कोण कितना होगा, 135 बटे दो। तो आपको यही निकालना है ना, ओ ए बी, ओ ए बी एक सौ पैंतीस बटे दो और 45 का रेशो कितना आ रहा है, तीन बटे दो। इन दोनों का अनुपात कितना आया, तीन बटे दो। कैसा लगा प्रश्न? और ये ऐसा नहीं है कि केवल रेगुलर ऑक्टागन में पूछा गया है, ये प्रश्न आपसे नॉर्मल भी पूछा जा सकता है। समझ में आ रही है बात? आ रही है नहीं आ रही है? अरे मजा आ रहा है नहीं आ रहा? चलिए भाई, 135 बटे दो होगा ना, केवल एक कोण लेना है, इन दोनों का योग 135 है, तो एक एंगल 135 बटे दो और इसका 45, तो रेशो निकाल लिया। अच्छा लग रहा है भाई? चलिए अब एक क्वेश्चन आपके सामने अंतिम है, इसको भी निपटा दो बस। और कैसा लगा सेशन भाई, खींच के लाइक करो यार। जो लोग वास्तव में सीखना चाहते थे उनको सीखने को मिल गया ना, बस इससे अच्छा क्या हो सकता है। जो नहीं सीखना चाहते हैं वो भागते रहेंगे अपने डर से, और फिर उनका कुछ होगा भी नहीं भाई, ये आप भी जानते हैं।
ओ केंद्र वाले एक वृत्त में ए बी क्या है? एक व्यास है। ओ केंद्र वाले वृत्त में ए बी एक व्यास है सर, ठीक है। सी डी ई वृत्त पर ए बी के एक और इस प्रकार है कि पंचभुज बन रहा है। अच्छा ठीक है, मैं समझ गया। एक आपको वृत्त बनाना है और उसको व्यास बनाना है और उसका अगर व्यास अगर तैयार हो जाता है जिसका नाम ए बी है और ये आपका केंद्र बन गया। सी डी ई वृत्त पर स्थित बिंदु हैं तो एक बिंदु सी माना, एक बिंदु डी माना और एक बिंदु ई माना। ए बी की एक तरफ ही है, तो एक पंचभुज तैयार करना था तो वो तैयार करके देखा, यस हो रहा है, देख रहे हो, एक दो तीन चार और ये पांच, यह एक पंचभुज बन गया। ए सी डी और B C D B E D का योग बताओ, देखते हैं, ट्राई मारते हैं। ए सी डी ये वाला एंगल और बी ई डी ये वाला एंगल, इन दोनों का आपको योग निकालना है। आप एक तरीके से चीजों को समझने की कोशिश करना, मैं बहुत अच्छा कंसेप्ट बता रहा हूं आप लोगों को। अगर मैं इसको इससे मिला दूं, आप प्लीज देखिए, अगर मैं इसको इससे मिला दूं तो क्या आप निश्चित तौर पर यह कह सकेंगे कि यार ये वाला गुरुजी ये वाला एंगल तो 90 डिग्री हो गया? बोल दीजिए आप, क्योंकि व्यास द्वारा परिधि पर बना हुआ कोण आ गया है आपके पास, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। इवन ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल भी आपको दिख जाएगा क्योंकि 4.1 की परिधि पर है, 4.1 की परिधि पर है, तो जो आपका ये एसीडी है और जो आपका ये एईडी है वो आपका एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हो गया, यानी कि ये वाला कोण और ये वाला कोण आमने सामने वाले हो गए, इनका योग 180 होगा, ये तो 90 हो गया अपना, मस्त, कोई टेंशन नहीं है। बोले ठीक है सर। अब मैं आपसे कहता हूं कि अगर इनको मैं जोड़ दूं, देख रहे हो, जैसे कि मैंने एंगल ए सी डी के बारे में निकाला और जैसे कि मैंने एंगल ए ई डी के बारे में निकाला, तो ये मेरे पास आ गया 180 डिग्री, क्योंकि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। और ये मेरा जो एंगल आया कौन सा angle, angle, angle A E B, ये कितना आया दोस्तों, 90 डिग्री। कोई दिक्कत? अरे बोलो यार, कोई दिक्कत है क्या? बोले सर नहीं है। अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूं तो, अगर ऐड कर रहे हो तो एंगल ए सी डी इन दोनों का योग पहले से, मतलब ये तो 90 है ही, तो 90 प्लस एंगल ए ई डी बराबर 180। इसमें क्या है, ए ई बी तो पहले से ही दे रखा है, हाँ एक 90 और जुड़ जाएगा इधर, A E B plus angle A E D बराबर 270, और इनको जोड़ेंगे तो कितना आ रहा है, यही आ रहा है बी ई डी, पूरा बी ई डी बन गया ये। अरे यार गजब हो गया, 270 आंसर आ गया। तो जिनका आंसर 270 आ रहा है वो सही है। ये दोनों को जोड़ने पर बीईडी बन गया है, बीईडी तो निकालना था और एसीडी पहले से ही है, तो 270 आंसर आएगा। मजा आ गया क्या ये बताओ, कैसा लगा पूरा का पूरा रिवीजन?